नमस्कार बहुत स्वागत है आपका मैं हूरीनू उसके मोबाइल में प्रेमिका के परसनल फोटो थे जिसे बार बार कहा गया फोटो डिलीट करो लेकिन लड़के ने फोटो डिलीट नहीं किया इसके बाद वो लड़का गायब हो गया और उसकी लाश मिली आखिर किस ने बन फोटो वगेदा रखे थे अपने पास जिससे की परिवार जनों को और प्रेमिका को आपक्ति थी मैं फोटो वाइरल कर दूँगा परसनल फोटो पर एतराज फोटो डिलीट करो वरना पार्टी में मर्डर का प्लान पत्थर सिवार प्रेमिका कतल जीजा साले की खौफनाक साजिश आठ जन्वरी इलाका सुडोर पन्ना इस तारीक को उमेहा नाला इस टॉप डेम के नीचे एक लाश मिली लाश की ख़वर पुलिस बालों को मिली पुलिस की टीम जब मौकायवार दात पर पहुँची तो लाश की पैचान करना मुश्किल था पत्थर से कुचल कर यूबकी हत्या की गई थी सोशल मीडिया पर लाश के फोटो अपलोड किये गए थानों में भी लाश के फोटो भेजे गए कहीं किसी गुमशुदगी से इस लाश का कनेक्शन तो नहीं इदर लाश की पैचान हुई ये लाश थी 20 साल के हरशित की इस मडर में एक लब स्टोरी का खुला सा हुआ शान अगर थाने संबंदित हैं जिसमें आठ तारिक आठ जन्वरी को एक मृतक की लाश मिली थी जिसमें पता किया गया पहले तो उसका आइडेंटिफिकेशन नहीं हो पाया आइडेंटिफिकेशन के बाद जुमृतक है उसका नाम हरशित सिंग राजपूत पता चला और ये पता चला कि उसका किसी के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा था जिस गाउं में लाश मिली थी उस गाउं का भी मर्डर से कनेक्शन था रतक हरशित की हत्या में उसकी प्रेमिका के नाबालिक भाई और जीजा का हाथ था प्रेमिका का जीजा उसी गाउं का रहने वाला था जिस गाउं में हरशित की लाश मिली शराब पीने के बहाने हर्शित को बुलाया गया था जहां बार-बार यही कहा गया मोवाइल से फोटो डिलीट करो अरोपियों ने पूस्ताष में बताया कि हर्शित ने फोटो डिलीट करने से इंकार कर दिया हर्शित के पास उसकी प्रेमिका के परसनल फोटो थे सूत्रों की माने तो इस प्रेम सम्मध पर लड़की के घरवालों को एतरास था वो लड़की की कहीं और शादी करना चाते थे इस पर्सनल फोटो पर भी घरवालों और प्रेमका को एतरास था आरोप है कि प्रेमी हर्षिट इन पर्सनल फोटोज को वाइरल करने की धमकी दे रहा था इस धमकी पर हत्या का ये खौपनाक प्लान बना किड्नापिंग की अजीबो गरीब वारदात है ये पांच साल के बच्चे का अपरण हुआ लेकिन ना तो फिरोती के लिफ कॉल आया कोई और ना ही कोई धमकी किड्नापिंग करने वाले पती पतनी थे आखिर कौन है ये अंकल आंटी ओपरिशन किड्नापर के ये 72 घंटे होश उड़ा देंगे पांच साल के मासुम बच्ची का परण कपड़े दिलाने के बहने किड्नाप वो अंकल आंटी कौन थे मा करे फर्यार मेरा बेटा लोटा दो पलीस की दस टीम मासुम की तलाश वो 72 घंटे ओपरिशन किड्नापर गली गली मोहले मोहले उसकी तलाश चारी थी पलीस की टीम आने जाने वाले लोगों को मोबाइल में उस बच्ची की तस्वीर दिखा कर पूछ रही थी क्या आपने इस बच्ची को कहीं देखा है पलीस की दस टीम आप्रेशन किड्नापर में लगी हुई थी ये वो 72 घंटे थे जिसने पलीस की पेशानी पर बल ला दिया देवास की ओध्यूगिक थाना लाके में रहने वाला पांस साल का मासुम अश्चान खेलते हुए गायब हो गया था उस वक्त बच्ची की मा काम पर गई थी मासुम बच्चा अपने बड़े भाई के साथ खेल रहा था तब एक अंकल आंटी स्कूटी पर आये और अपने साथ मासुम बच्चे को किड्नेप करके ले गए आखिर ऐसा क्या हुआ की बच्चा उस किड्नेप पर अंकल आंटी की साथ चला गया तो चश्मदीत बड़े भाई की मताबिक उन अंकल आंटी ने पहले ये कहा तुम उनके बच्चे हो और फिर ये की हम आपकी अम्मी को जानते हैं छोटे भाई को कपड़े दिला कर घर छोड़ देंगे तिन दिन पहले एक महिला द्वारा आका रिपोर्ट किया गया कि वो अपने काम पे जाती हैं और घर पे उनके दो बच्चे एक आट वर्स का एक पाच वर्स का रहते हैं गर पे कोई बच्चों की देख भाल के लिए नहीं है तो समाने ताब बच्चे बाहर भी तक घर के आस पास भूमते भी रहते हैं जब वो काम से लोटी तो उनके बड़े बच्चे ने बताया कि छोटा भाई मिसिंग है और जब बात चीत हुई तो उसमें पता चला कि कोई विक्ती आये थे जो अपने साथ कपड़ा दिलाने की बात का के ले गए इसके बाद मासुम अर्शान का कहीं पता नहीं चला अपने आप में कट्नैपिंग की ये अजीबो गरीब वारदा थे ना तो फिरौती के लिए कट्नैपर का कोई कॉल आया क्या किसी रंजिश में वारदात को अंजाम दिया गया था सेसी टीवी फुटेश खंगाले गए और फिर पुलिस के हत्ते चड़े गिपपती पत्नी जो देवास के सिविल लाइन थाना लाके के रहने वाले हैं तीन दिन के लगबग मेहनत के बार टीम को सफलता मिली और इसमें बच्चा सकुसल बरामद हुआ है और जो आरोपी नहीं बच्चे को ले गए थे उनको भी पुलिस ने गिरफतार किया है इसमें पुलिस टीम के अच्छे काम के लिए सभी को आज सम्मानित भी किया गया है और पुलिस टीम को नगत इनाम से भी पुरस्कित किया जा रहा है आरोपियों से पूछताच जारी है अब तक किटनैपिंग के पीछी की वज़ा इन दोनों नहीं नहीं बताई है आरोपी हैं वो एक अधेर उमर के दमपत्ती हैं पचपन साल और पचास साल इनकी उमर बताई जा रही है और यह अभी बात अभी आई है प्रात्मिक पुछताच में कि घर में परिवार में उनके कोई अन्य वक्ति नहीं रहता उनसे जो पुछताच हो रही है उसमें बहुत ज़्यादा और सहयोग नहीं कर रहे हैं चीज़ें असपरस्ट नहीं कर रहे हैं लेकिन जो अभी देखने में आ रहा है कि बच्चे को वो पकड़ के ले गए हैं जबजस्ती ले गए हैं और उन्होंने उनको कश्टडी में अ कनिक्शन बच्चा चोर गैंक से हैं ऐसे कई सवाल हैं जिस पर तफ्तीश जारी है देवास में वरुन राठोर की साथ ब्यूरे रिपोर्ट निउस 18 मध्रप्रदीश 36 कर अब आपके सानने लाइब होगा करीब 5 करोड का सोना और करीब 15 करोड की हिरोईन कार में कैसे इन त प्रफ्ते ठिकानों की परताल करती रिपोर्ट दो शहर ओपरेशन तसकर ये दो शहर तसकरों के गुनाह की गवाही दे रहे हैं ऐसे ऐसे चेंबर जिसका खुलासा हैरान करने वाला है सबसे पहली तस्वीर महसमुद के सिंग घोडा थाना इलाके की यहां हो रही थी गोल्ड की तसकरी कैसे ये सुनी है देखिए तसकरों के शातिर दिमाग सोने की तसकरी गोल्ड विस्किट और पत्ती के शकल में की गई कार की ड्राइवर सीट पर नीचे केविन बनाया गया था ओडिशा 36 गड के रास्ते पुने महरास्ट इस कंसाइनमेंट की डिलिवरी होने वाली थी लेकिन महसमुद की सिंगोडा पुलिस ने गेराबंदी कर तसकरी का ये राज फाश कर दिया अब दूसरी तस्वीर मंत सौर की नशे के सौधागर पुलिस की आँख में धूल जोकने के लिए ऐसे रास्ते अक्तियार कर रहे थे क्या कोई सोच सकता है कार में ऐसे एड़े हो सकते हैं इन सौधागरों के कभी कार के दर्वाजे तो कभी टायर में छुपाकर हेरोईन ले जाई जा रही थी जिसका रूट था असम टू एमपी असम से लाई जा रही थी हेरोईन एमपी के शिपुरी में डेलिवरी होने वाली थी लेकिन उससे पहले ये राज खुल गया सेंट्रल ब्यूरो आफ नार्कोटिक्स की बड़ी कारवाई है ये इंटरनेशनल मार्केट में सेरोईन की कीमत करीब 15 करोड है तोनों शेहर में ऑपरेशन तसकर में तहकीकात भी हो रही है कि आखिर तसकर के और कितने राजदार मनसौर में नरिंदर धनोतिया और महासमुन से सुमनाथ टोन डेकर के साथ वियर और पोर्ट न्यूज एटीन मध्यप्रदेश 36 गड़ और अब बात करेंगे 36 गड़ विधान सबाचुनाओं में बीजेपी ने धर